नमस्कार दोस्तों, मैं हूं वीरेन अहमदाबाद गुजरात से और आप सभी का फिर से एक बार हमारे चैनल kidney experience में स्वागत करता हूं। दोस्तों, kidney की जो बीमारी है उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि हमें बहुत लेट पता चलता है कि हमारी kidney फेल हो चुकी है या फिर kidney में कोई प्रॉब्लम है। ठीक है, तो आज मैं kidney fail hone ke lakshan के बारे में बातचीत करने वाला हूं, यानी कि रिपोर्ट कराए बिना कैसे हम जान सकते हैं कि kidney के फंक्शन में कोई गड़बड़ है। यानी कि जो नॉर्मल लोग होते हैं, जो लोग बार बार रिपोर्ट नहीं करवाते हैं, उनको ये बहुत ध्यान से ये पूरा वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि किसी भी इंसान की kidney फेल हो सकती है, क्योंकि इसके जो लक्षण है बहुत मामूली से होते हैं जिसको हम इग्नोर कर देते हैं, लेकिन इसको सीरियसली लेने की जरूरत है। अगर जो लक्षण मैं आपको बताने वाला हूं इसमें से कोई भी लक्षण, कोई भी चीज आपके बॉडी में दिख रही है आपको, तो तुरंत आपको kidney डॉक्टर के पास जाना चाहिए। सबसे बड़ा जो लक्षण है उसका वो होता है यूरिन, यानी कि kidney का मेन फंक्शन होता है यूरिन को पंप करना और उसमें से कचरा, हमारे बॉडी में से कचरा यूरिन के थ्रू बाहर निकालना। तो जब kidney में कोई गड़बड़ होती है, kidney फंक्शन में कोई प्रॉब्लम होता है, तो सबसे पहली चीज जो आपको चेंज दिखेगी वो आपके यूरिन में दिखेगी। या तो आप बहुत कम बार वॉशरूम जाओगे, कम बार पेशाब करने जाओगे, या फिर जब आप यूरिन करने जाओगे तो रोज जितना आप यूरिन करते हो उससे कम आपको यूरिन आ सकता है, या फिर आपके यूरिन के कलर में कोई चेंज आ सकता है, या तो वो पीला हो जाएगा, या तो वो थोड़ा सा ऑरेंज रंग का आएगा, या फिर थोड़ा झाग वाला आएगा। अगर ऐसा कुछ होता है तो जरूर kidney के फंक्शन में कोई गड़बड़ है। ठीक है, दूसरा जो लक्षण आता है वो ये है कि समझ लो kidney ठीक से काम नहीं कर रही, यानी कि यूरिन का मैनेजमेंट बिगड़ चुका है। ठीक है, तो जो बाकी हमारे बॉडी में पानी बचता है वो बॉडी के किसी और जगह पे चला जाएगा। तो दूसरी जो चीज आती है वो होता है स्वेलिंग, यानी कि सूजन आ जाना। ज्यादातर लोगों को kidney की बीमारी होती है, उसमें से बहुत लोगों को फेस पे सूजन आना शुरू हो जाता है या फिर पैरों में सूजन आता है। ये दोनों जगह पे सूजन अगर आता है तो भी ये वो दिखाता है कि kidney फंक्शन में कोई गड़बड़ है। तीसरा जो लक्षण आता है वो ये है कि अगर पानी यहां वहां घूमता है, फेस पे तो सूजन आएगी या फिर पैरों में तो सूजन आएगी, उसके अलावा पानी आपके चेस्ट में भी जा सकता है। अगर चेस्ट में पानी चला गया तो आपको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, खास करके रात के टाइम जब आप लेटते हो या फिर नींद में हो रात को, तो ज्यादातर सांस फूलने की बीमारी होती है। ठीक से आप सांस नहीं ले पाते, सांस लेने में दिक्कत होती है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम होता है, आपको ऐसा लगता है कि ऑक्सीजन कम मिल रहा है आपको। अगर ये भी कुछ चीजें आपके साथ हो रही है तो kidney में कोई गड़बड़ है, kidney फंक्शन में कोई प्रॉब्लम है, ये आप समझ सकते हो। उसके बाद बात आती है कि अगर आपको kidney की कोई बीमारी है, यूरिन का मैनेजमेंट बिगड़ चुका है, तो जरूर एक चीज आपके साथ होगी, वो होगा आपका टेस्ट। जब भी आप कुछ खाओगे आपको अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, आपको वो खाना पसंद नहीं आएगा। ठीक है, मुंह में एक कड़वाहट सी बनी रहती है, चाहे आप कुछ खाओ या ना खाओ, मुंह में आपको एक कड़वा कड़वा जैसा टेस्ट आता रहेगा, जिससे आपको कुछ भी खाना पसंद नहीं आएगा। या फिर आप कुछ भी खाओगे तो आपको इतना कड़वा लगेगा कि वो वोमिट हो जाएगी, आप खा नहीं पाओगे और बाहर निकल जाता है। ठीक है, ज्यादातर लोगों को ये होता है कि kidney जब फेल होती है ना तब कुछ भी खाना पसंद नहीं आता, वो कुछ खाना ही नहीं चाहता, उसको ऐसा ही लगता है कि कुछ कुछ भी खाने में टेस्ट नहीं है, तो ये एक बीमारी हो सकती है, ये एक लक्षण है। अगर kidney फेल है, अगर खाना आपको पसंद नहीं आ रहा तो ये हो सकता है कि kidney के फंक्शन में कोई गड़बड़ है, तो आपको वहां पे सावधान हो जाना है। और लास्ट में एक चीज जो बहुत लोगों के साथ होती है, ठीक है, हर लोगों के साथ नहीं होता है, लेकिन कुछ ना कुछ तो इसका रिलेशन है, आंखों का और kidney का कुछ तो रिलेशन है, कोई तो कनेक्शन है। क्योंकि जब हम ऑपरेशन करवाने जाते हैं तब ट्रांसप्लांट के पहले भी हमारा आंखों का परीक्षण किया जाता है, आंखों के रिपोर्ट्स भी किए जाते हैं, ठीक है। तो जब kidney फेल होती है तब भी ये प्रॉब्लम होती है कि आपका जो विजन होता है, आपकी जो दृष्टि, ठीक है, उसमें कोई गड़बड़ आ सकती है, ठीक है। या तो आपको थोड़ा सा धुंधला दिखेगा, थोड़ा सा डार्क दिखेगा, चीजें क्लियर नहीं दिखेगी, ऐसा कुछ अगर आपके साथ हो रहा है तो उसका भी कोई ना कोई कनेक्शन kidney के साथ हो सकता है। मुझे भी ये प्रॉब्लम हुई थी, मुझे बहुत धुंधला धुंधला दिख रहा था जब मेरी kidney फेल हुई थी, एकदम क्लियर कुछ भी नहीं दिख रहा था, ये हो रहा था, मेरी सांस रात में फूल रही थी। तो ये कुछ कॉमन से लक्षण होते हैं। अगर इस लक्षणों में से 2 या 3 चीज आपके साथ हो रही है तो इसको लाइटली मत लीजिए, तुरंत आप अपने kidney के रिपोर्ट करवाइए या तो फिर kidney के जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर होते हैं, नेफ्रोलॉजिस्ट, उसको मिलिए। तो इसमें से कोई भी चीज लाइटली लेने जैसी नहीं है। फिर से मैं एक बार दोहरा देता हूं। पहली चीज होती है आपके यूरिन में कोई चेंज आता है। दूसरी चीज होती है कि आपको स्वेलिंग आता है, सूजन आती है फेस पे या पैरों पे। तीसरी चीज है कि आपको सांस लेने में रात को कोई दिक्कत हो रही है। चौथी चीज है कि आपको खाने में पसंद नहीं आ रहा कुछ भी, आपका टेस्ट चेंज हो गया है या फिर मुंह में कड़वाहट सी बनी रहती है। और लास्ट में जो मैंने बताया कि आंखों की दृष्टि में, विजन में कुछ चेंज होता है। तो ये सारे लक्षण होते हैं kidney फेल होने के। इसमें से 2 या 3 लक्षण किसी भी इंसान के साथ हो रहे हैं तो उसको तुरंत उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए और तुरंत रिपोर्ट करवाना चाहिए, तुरंत कोई नेफ्रोलॉजिस्ट, kidney स्पेशलिस्ट को मिलना चाहिए। तो मैं तो यही चाहता हूं कि इसमें से आपके साथ कुछ भी ना हो, आप हमेशा हेल्दी रहे, एकदम खुश रहे। लेकिन सतर्कता के लिए, सावधान रहने के लिए और अपनी बॉडी की केयर करने के लिए ये जानना बहुत जरूरी है। तो आप भी ये ध्यान रखिएगा और दूसरे लोगों को भी ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि kidney जैसी बड़ी बीमारी से बहुत लोग बच सकें। क्योंकि जब टाइम पे पता चल जाता है तो उसका फल, उसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। जब लेट हो जाता है तो उसका रिजल्ट अच्छा नहीं आता है, बहुत सारी परेशानियां हो सकती है। तो ये सब जानना बहुत जरूरी है दोस्तों। तो इसी तरह से हम kidney के रिलेटेड बहुत सारी जानकारियां इस चैनल में हम आपको देते हैं। तो आप कुछ भी जानना चाहते हो हमें कमेंट कर सकते हो, हमें सवाल पूछ सकते हो, हम अपने ही एक्सपीरियंस से वो सवाल का जवाब देने की कोशिश करते हैं। इसी तरह से प्यार बरसाते रहिए दोस्तों। और अगर आपने हमारी चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं की तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.